हैलो फ्रेंड्स बेलकम बाक टु माई यूटूब चैनल फ्रेंड्स महीं बात करतों वर्टेज चैंपियन सीप 2013 का फानल मुखाब्ला साथ जून से ग्यारा जून तक यह मुखाब्ला इंडिया वर्फस अस्तेलिया के बीच करो या मरो का होने वारा है यह मुखाब्ला इगलेंड के दाओबल ग्राउंड पर भारतिय समुसार तीन बजी आने के थी पीयाम पर खेला जाएगा तो इपर आणस बता दे कि इसके लिए रिजर्वडे भी बारा जून रखा गया है इस मैच के लिए भारतिय टीम डो स्पिनर गेज बालो को मैडान प तो इस बात करने हुआ रहे हैं पिछ रिपोर्ट्स हैट टो हैड रिकार्ड लाइब पर सारण आप कहां से देख सकेंगे भात्य टीम की प्लेइंग 11 मैच प्रिडक्शन यानि की कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी तो फ्रेंट्स अभी तक आपने चैनल को सब सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को भी प्रैस करने तो ही फ्रेंट्स पहले बात करते हैं पिछ रिपोर्ट्स की आला कि भारत और अस्टेलिया के बीच यह मुकाबला इग्लेंड के दाओबल ग्राउंड पर खेला जाएगा यहां की पिछ पर आप तक कुल 105 टेस्ट की खेला गया है जिसमें से बढ़िटिंग काने वाली टीम आरतारिस मुकाबले मेंद माजी माले तो ही रनचेश करने वाली टीम भी उन्तिस मुकाबले में जीत हासिल कर पाये इस पिछ पर ताजीट कर सब लेंड पायती चाहिए कि इस ग्राउंड का ओसाती स्कोर भी 343 रन है तो इस बात करते हैं इंडिया वर्सस अस्टेलिया की हट टू है रिकार्ड हाला कि दोनों टीमों के बीच कुल 106 बार आमना सामना हुआ है तो इंडिया की टीम ने 32 बार जीत हासिल कर पाई है तो यह अस्टेलिया की टीम भी 44 म मुकाबले भी डड़ा रहा है और एक मुकाबले में कोई रेजल्ट नहीं निकला था तो इस बात करते हैं कि आप इस मुकाबला राइप परसारण कहां से देख सकेंगे हाला कि यह मुकाबला इस्टार स्पोर्ट नेटवर्क पर पर परसालिप क्या जाएगा किर्केट फा तो इसा करते हैं भारते टीम की पनेकम की बात करते हैं तो इतीसरे नμबर पर छताफृ ले पर पकोणी है तो याथवेग नमबर पर सारदूल ठापुलाए तो यह जो कि वर्टेस जब्कारणल मुखाब्ल डावल ग्रावड पर अस्टेलिया टीम का सामना करने हैं करेंगी मैजान पर साम तीन बज़े यानि की त्रीपीम पर तो इस बात करते हैं मैज प्रेक्शन की यानि की कौन सी टीम जीतेंगे और कौन सी टीम हारेंगी आगड़े भी देखा जाए तो इस टेजिया टीम का पलड़ा भी भारी नजर आ रहा है लेकिन फ्रेंट्स यह बताएं कि कौन सी टीम जीतेंगे और कौन सी टीम हारेंगी आला कि इसमें ज्यादा चांस है भारत्य टीम को जीतने की तो फ्रेंट्स अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले थैंक् बार वाजिंग